खून का कैंसर खून के फैक्ट्री की बीमारी है और जब हम खून के कैंसर का इलाज करते हैं तो हमें खून की फैक्ट्री को पूरी तरह से नष्ट करना पड़ता है, मगर नष्ट होने के बाद हमें फ्रेश फैक्ट्री को चढ़ाना पड़ता है। ये फैक्ट्री किसी रिश्तेदार से ली जाती है, किसी डोनर से ली जाती है और इस फैक्ट्री का नाम है बोन मैरो। आप जानते हैं कि इसको हम बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन कहते हैं। बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के दौरान मरीज को अस्पताल में कम से कम महीना डेढ़ महीना रहना पड़ता है, क्योंकि हमें समय लगता है जो बाहर का बोन मैरो हमने मरीज को दिया है वह पूरी तरह से अपना घर मरीज के अंदर बना ले। इसके लिए विशेष दवाइयों की सहायता पड़ती है, इसके लिए विशेष कीमोथेरेपी की सहायता पड़ती है और कई बार इसके लिए रेडिएशन की भी सहायता लेनी पड़ती है। इसलिए बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन एक बहुत पेचीदा इलाज कहलाता है, क्योंकि बोन मैरो ने अगर घर नहीं बनाया तो मरीज का भी मैरो ख़त्म है और बाहर वाला भी नहीं ठीक हो रहा है। इसलिए बोन मैरो को हम एक पेचीदा प्रक्रिया बताते हैं, एक बहुत ही डिफ़िकल्ट ऑपरेशन बताते हैं, मगर यह एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इलाज है जिसके बारे में हमें ज़रूर ज्ञान होना चाहिए।